Welcome to study material by DS। दोस्तों स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel study material by DS में। दोस्तों इंडियन नेवी वाले हैं अगर आप और इस video को देख रहे हैं तो इस वीडियो को प्लीज़ आप लास्ट तक ज़रूर देखना, क्योंकि आपके लिए एक बहुत बड़ी खबर है और इस वीडियो को आप बहुत जल्दी से देख लें। और अगर आपके पास 4 या 5 मिनट हैं तो प्लीज़ वीडियो को बिना स्किप किए हुआ पूरा देखें, क्योंकि आपके दो बहुत बड़े सवाल हैं जो कि मेरे पास आए और मुझे लगा कि आपके इन कमेंट्स का या फिर इन सवालों का जवाब देना चाहिए जो कि वास्तव में देने लायक हैं। आप देख सकते हैं नीचे दोनों क्वेश्चन मैंने लगा रखे हैं, आपको दिख रहा होगा थंबनेल में ये और ये, तो इन्हीं से संबंधित है आज का अपना ये वीडियो। और वास्तव में ये जो क्वेश्चन है ना दोस्तों वो बहुत ज़रूरी हैं, इसका जवाब आप लोगों को जानना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि अगर आप फॉर्म अप्लाई कर रहे हैं तो फिर इस वीडियो को ज़रूर देखना चाहिए। इससे पहले कि वीडियो को आगे बढ़ाएं, आपसे कहना चाहूँगा कि चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया अभी तक और पहली बार चैनल पर विजिट ऑन किया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि ऐसे ही लेटेस्ट वीडियोज़ का नोटिफिकेशन आप लोगों तक सबसे पहले पहुँच सके। बाकी वीडियो अगर पसंद आता है तो वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों तक पहुंचाने की कोशिश करें और जो कुछ भी आपको गलती नज़र आती है वीडियो में या फिर कोई सवाल आपके मन में रह जाता है तो comment box का इस्तेमाल करके हमें कमेंट करें। तो चलिए समय को बर्बाद न करते हुए अब चलते हैं सीधे अपने वीडियो की तरफ और दिखाते हैं वो क्या क्वेश्चंस हैं जो कि आप लोगों के दिमाग में अभी चल रहे हैं। तो बहुत ज़्यादा संख्या में कमेंट आए हैं, लेकिन मैंने सभी कमेंट नहीं उठाए, सिर्फ वही कमेंट उठाए हैं जिनसे कि आप लोगों का फ़ायदा होने वाला है। देखिए दिवाकर साटी नाम इनका, इन भैया का, इन्होंने हमें कमेंट करके पूछा कि सर AA और SSR का एक ही फॉर्म होगा कि अलग अलग। इनका ये पहला क्वेश्चन। दूसरा क्वेश्चन था और AA और SSR का एग्ज़ाम एक ही होगा कि अलग अलग। तो देखिए इन्होंने ये पूछा, ये कि बहुत ज़रूरी बात है, ये आप लोगों के लिए भी बहुत ज़रूरी है कि आपको इस चीज़ का मतलब पता होना चाहिए। अगर आप फॉर्म अप्लाई कर रहे हैं तो आपको इन दोनों क्वेश्चंस का जवाब पता होना चाहिए। अगर नहीं है पता तो वीडियो में बने रहिए हमारे साथ, हम आगे आपको सब कुछ बता देंगे, सारे डाउट्स क्लियर कर देंगे, क्योंकि हमारा काम है आप लोगों तक जानकारी पहुंचाना और आपके दिमाग के सारे डाउट्स को क्लियर कर देना। आगे बढ़ते हैं और कमेंट्स आपको दिखा देते हैं एक दो। ये है अभिषेक कुमार, इन्होंने 5 दिन पहले कमेंट किया था। देखिए वीडियो अब बना रहा हूँ, 5 दिन पहले कमेंट आए थे। ये कहते हैं कि सर ने भी SSR and AA दोनों फॉर्म भर सकते हैं, इन्होंने हमसे पूछा है। और इसके बाद एक और हैं रोहित कुमार और एक हैं दीपक बिनवाल। थोड़ा आपको क्लियर नहीं दिख रहा होगा लेकिन मैं आपको बता रहा हूँ, इन्होंने भी यही पूछा है कि दोनों का एग्ज़ाम एक ही दिन नहीं होगा क्या सर। दूसरे पूछते हैं कि सर AA and SSR में एक साथ अप्लाई कर सकते हैं क्या। तो वही क्वेश्चन है कि हम लोग दोनों एक साथ अप्लाई कर सकते हैं, दोनों का एग्ज़ाम एक ही दिन होगा या अलग अलग होगा, दोनों का पेपर या फिर जो एप्लीकेशन फॉर्म होता है वो सेम होता है या फिर अलग अलग। ये चीज़ें लोगों ने पूछी हैं तो आपको बता दें। अब हम आते हैं अपनी बात पर। तो यार एक बात बताओ कि AA और SSR जब दो अलग अलग आपको पोस्ट दी जा रही हैं, इनके नाम अलग अलग हैं, इनके काम अलग अलग हैं, तो फिर यार ये कैसे हो सकता है कि इनका जो फॉर्म है वो एक साथ एक ही होना चाहिए। किसी भी हालत में अगर दो चीज़ें अलग अलग हैं, उनकी दो रास्ते अलग अलग हैं तो कैसे हो सकता है कि एक ही टाइम पर आप एक रास्ते पर चले जाएं। तो दोस्तों आपको एक बात बता दें कि आपका जो फॉर्म होता है इसका भरता तो एक ही बार में है, लेकिन जिसका एग्ज़ाम होता है उसके बारे में भी बताएंगे और उसके बाद जो आपका सिलेक्शन प्रोसेस होता है या फिर जो आपकी कट ऑफ वगैरह होती है या फिर जो रिजल्ट होता है वो दोनों का अलग अलग होता है और दोनों की जो कट ऑफ होती है वो अलग अलग होती है। आपका फॉर्म तो एक साथ खुलता है और दोनों के लिए आपको 205 रुपये देने पड़ रहे हैं बस। लेकिन अगर आप ये सोचेंगे कि दोनों का फॉर्म एक ही होता है तो यार पिछली बार तक तो फॉर्म इनके अलग अलग होते थे, लेकिन अब आपको सीधा सीधा एक ही आपकी आईडी मिलेगी जो कि AAS करके कुछ आपकी या फिर आपका जो एप्लीकेशन नंबर है वो आने लगा है। पहले AA का अलग एप्लीकेशन नंबर होता था और SSR का अलग होता है, क्योंकि पिछली बार इन लोगों ने हमें बताया नहीं था और इन्होंने अपना जो एग्ज़ाम है वो कॉमन करा दिया था, लेकिन इन्होंने जो आपकी एप्लीकेशन नंबर है या फिर जो रजिस्ट्रेशन नंबर हैं वो अलग अलग दिए थे। लेकिन इस बार ऐसा कुछ भी नहीं है। हम आपको अब दिखा देते हैं वो प्रूफ कि हम ऐसा क्यों कह रहे हैं कि जो आपका एप्लीकेशन फॉर्म है वो अलग तो होता है, लेकिन एक बात मान के चलिए कि ये इसे आप कॉमन ही कह सकते हैं। अब बात रही अगर एग्ज़ाम की कि एग्ज़ाम अलग अलग होगा, अलग अलग डेट पर होगा, तो आप ये कैसे कह सकते हैं, तो उसका प्रूफ भी हम आपको दिखा देंगे, क्योंकि आपके मन में कोई भी डाउट रह जाए ये हमें ज़रा भी पसंद नहीं है। तो फ्रेंड्स, प्रूफ के लिए हम लेंगे the Indian navy का ऑफिशियल नोटिफिकेशन जो कि आपका फरवरी 2020 बैच के लिए आया है। अगर आपके पास है तो अच्छी बात है, अगर नहीं है तो आप डाउनलोड कर सकते हैं। और उसके बाद अब आप जब नीचे देखेंगे सिलेक्शन क्राइटेरिया में आकर तो आपके सारे डाउट्स क्लियर हो जाएंगे। देखिए यहाँ पर देखिए आपको कंप्यूटर बेस्ड एग्जामिनेशन जो कि 9 नंबर पे एक सेशन आपको दिखाई देगा, उसमें पढ़ेंगे ए नंबर पे लिखा होगा। मैं आपको थोड़ा और जूम करके दिखाता हूं ताकि आपको क्लियर दिखाई दे सके। लिखा है one common examination will be conducted for AA and SSR entries. जी हाँ दोस्तों, साफ साफ इन्होंने लिख रखा है कि आपका AA और SSR का जो एग्ज़ाम होगा वो एक कॉमन एग्ज़ाम होगा और दोनों के लिए आपको केवल एक ही एग्ज़ाम देना पड़ेगा। पिछली बार की तरह ऐसा कुछ भी नहीं है, क्योंकि आपको अलग अलग एग्ज़ाम देना पड़ता था और बार बार आपको परेशानी होती थी जाने में। आपका एक रिजल्ट होता था वो 15 दिन के बाद आता था और एक रिजल्ट होता था जो कि आधे घंटे के बाद आ जाता था। लेकिन अब ऐसा कुछ भी नहीं है, आपका जो रिजल्ट है दोनों का एक ही साथ आएगा, आपका एग्ज़ाम भी एक साथ होगा और आपका जो रजिस्ट्रेशन फॉर्म है वो भी एक साथ भर जाता है। तो अब आपको तैयारी करनी है केवल, और बाकी किसी भी चीज़ों पर आपको दिमाग नहीं लगाना है। बाकी ये नेवी का काम है, क्या करता है क्या नहीं करता है और जो भी करता है उसके बारे में हम आपको बता देते हैं। जो भी सवाल आपके मन में आते हैं उनके जवाब हम दे देते हैं, क्योंकि हमारा काम है आप लोगों की हेल्प करना। तो सीधी सी बात यही है कि जिन लोगों ने भी कमेंट किया है उन लोगों के लिए जानना ज़रूरी था कि आपका जो एग्ज़ाम है वो एक ही होगा और आपका जो एप्लीकेशन फॉर्म है वो आप अलग अलग नहीं कह सकते या फिर कह सकते हैं, लेकिन आपके जो एप्लीकेशन या फिर रजिस्ट्रेशन नंबर होता है वो एक ही होता है, यानी कि SSA और आगे कुछ आपका नंबर होता है वो एक ही होता है। तो दोनों के लिए एक ही एग्ज़ाम होना है और आपका एक ही रिजल्ट आएगा। बस AA और SSR अलग अलग पोस्ट आपको आपकी कट ऑफ के आधार पर दी जाएगी। तो आप अपने रिटर्न की और फिजिकल की अच्छी तरीके से तैयारी कीजिए। बाकी कोई भी अगर अपडेट आती है तो हम आपको वीडियो के माध्यम से अपडेट करते रहते हैं, तो इसके लिए आपको चैनल को सब्सक्राइब करके रखना पड़ेगा। और अगर आप चाहते हैं कि वीडियो को पसंद अगर आता है आपको तो वीडियो को 50+ लाइक पहुंचाने की कोशिश करें यार। और अगर मेहनत अच्छी लगती है तो दोस्तों तक शेयर कर दें, नहीं करते हैं तो आपकी मर्जी है, करते हैं तो अच्छी बात है। बाकी मिलते हैं आपसे नेक्स्ट video में। अगर वीडियो में कोई भी जानकारी गलत लगी हो, कोई बात अगर बुरी लगी हो या फिर कोई गलती समझ में आई हो, आप comment box का इस्तेमाल करके हमें कमेंट कर सकते हैं। आपसे प्रॉमिस करते हैं कि नेक्स्ट video में नए सुधार के साथ फिर से हम आपके सामने हाजिर होंगे। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। और आज का वीडियो आपने पूरा देखा, हमारे साथ बने रहे, हमारा सहयोग किया, इसके लिए आपका तहे दिल से बहुत बहुत धन्यवाद। और आपकी आने वाली सभी अग्रिम परीक्षाओं के लिए हमारी तरफ से आपको ढेर सारी शुभकामनाएं।